Hello everyone and welcome back. इस ड्रामा के पार्ट थर्ड में आप सभी का स्वागत है। उससे पहले अगर आपने इसके बाकी के पार्ट नहीं देखे हैं तो I suggest पहले आपको उसे देख लेना चाहिए। So let's begin the explanation. इसकी स्टार्टिंग सबसे पहले वो शांग और वांग जी से होती है। यहाँ पर इन दोनों में फाइट वाला सीन बन जाता है। तभी यहाँ पर वांग जी उसे याद दिलाता है कि तुमने अभी तक अपनी पनिशमेंट पूरी नहीं की है। वूशान कहता है कि डराने की ज़रूरत क्या थी, आराम से आकर बता सकते थे, मैं वैसे भी मान लेता, अब पनिशमेंट पूरी तो करनी पड़ेगी। तभी वांग जी कहता है कि अच्छी बात है, कम से कम तुम मेरी एक बात तो मान रहे हो। इसके बाद वांग जी उसे लेकर लाइब्रेरी जाता है। यहाँ पर वूशान लाइब्रेरी में बैठकर उन सारे रूल्स को लिखते जा रहा था और उन्हें बार बार रिपीट करता है। इसके बाद वो काफ़ी बोर हो जाता है और आफ्टर that वो जाता है वांग जी को अनॉय करने के लिए और कहता है कि हेलो ब्रदर, मुझे पता है कि तुम बहुत अमेजिंग हो, मतलब तुम्हारी फाइटिंग स्किल्स काफ़ी अच्छी हैं, तुम्हारा चेहरा भी बहुत अच्छा है, मतलब तुम काफ़ी हैंडसम लगते हो। पता नहीं जो भी लड़की तुमसे शादी करेगी ना बहुत अच्छी किस्मत वाली होगी, भले तुम्हारे रूड बिहेवियर से बहुत ही ज़्यादा अनॉय भी हो सकती है, ये कुछ कहने की बात है नहीं। इसके बाद वांग जी उसकी बातें सुनकर भी ज़्यादा परेशान होता है। तभी यहाँ पर भूषण कहता है कि वैसे तुम क्या कर रहे हो? वांग जी कहता है कि प्लीज़ मुझे डिस्टर्ब मत करो। तभी यहाँ पर भूषण कहता है कि ओ डिस्टर्ब भी होते हो, तुम मेरी तरफ देख क्यों नहीं रहे हो, प्लीज़ मेरी तरफ देखो। उसके लिए सॉरी बोल चुका हूँ कि मैंने तुम्हारी इतनी इंसल्ट की। तभी यहाँ पर वांग जी कहता है कि सिंसियर तरीके से नहीं। तभी भूषण कहता है कि कह तो रहा हूँ I am really really sorry. अभी वांग जी कहता है कि अभी भी नहीं। भूषण कहता है कि तो क्या मैं नीचे बैठकर तुमसे सॉरी बोलूँ, चलो वो भी कर देता हूँ। इसके बाद वांग जी अपना मैजिक यूज़ करके उसका मुंह ही बंद कर देता है ताकि वो कुछ बोल ही ना पाए। तभी यहाँ पर भूषण कहता है तुम पागल हो। तभी भूषण हड़बड़ाने लगता है because उसकी पटर पटर अब बंद हो गई थी और वो इससे परेशान हो रहा था कि अब वो कुछ बोल नहीं पाएगा। उसके बाद हम वेनशांग को देखते हैं जिसको अभी तक टाइगर एमुलेट का एक भी पार्ट नहीं मिला था। इसके बाद काफ़ी परेशान होती है। तभी उसका छोटा भाई वैन्या उसे कहता है कि आप ठीक तो हो ना, आप जब से यहाँ पर आई हो काफ़ी परेशान लग रही हो। तभी वेनशांग उसे परेशान ना होने के लिए बोलती है और कहती है कि तुम चिंता मत करो, मैं तुम्हें हर हालत में प्रोटेक्ट करूँगी। और हमें पता चलता है कि वेनशांग की ज़रूर कोई मजबूरी है जिसकी वजह से वो वो रू हाओ की सारी बातें मान रही है। इसके बाद हम फिर से वूशियान और वांगजी को देखते हैं। यहाँ पर वूशियान बैठे बैठे वांगजी की एक स्केच बना देता है और कहता है कि देखो कैसी लग रही है। तभी वांगजी कहता है कि बोरिंग। तभी वूशियान कहता है कि तुम इसके अलावा भी कुछ बोल सकते हो। तभी वांगजी कहता है कि एक्सट्रीमली बोरिंग। इसके बाद वो कहता है कि तुम बहुत रूड हो। इसके बाद वो वांगजी की बुक रोमांस बुक से चेंज कर देता है। जब वांगजी उसे खोलता है तो उसमें कुछ सीन होते हैं जिसको देखकर वो काफ़ी ज़्यादा घबरा जाता है। तभी भूषण कहता है कि तुम तो बड़े शर्मीले निकले। तभी वांगजी कहता है कि तुम कितने अजीब इंसान हो। इसके बाद वांगजी अपनी तलवार उठा लेता है और कहता है कि अब तो तुम गए। तभी भूषण कहता है कि सोच लो, तुम्हें पता है ना कि हम लाइब्रेरी में हो, तुम चाहते हो कि लाइब्रेरी बर्बाद हो जाए? नहीं चाहते ना, आ, इसीलिए बैठ जाओ आराम से। वांगजी कहता है कि तुम बहुत बड़ी गलती कर रहे हो। क्या वांगजी उसकी वो रोमांस बुक ही फाड़ देता है और उसके टुकड़े टुकड़े कर देता है। यहाँ पर भूषण कहता है कि लैन जैन तुम पागल हो क्या, तुमने सब कुछ बर्बाद कर दिया। यहाँ पर वांगजी उससे कहता है कि पिस ऑफ, चले जाओ यहाँ से। इसके बाद वो चला जाता है और कहता है कि तुम बहुत अजीब हो, मैं तुमसे कभी बात नहीं करूँगा, बट हाँ मैं तुम्हें अनॉय ज़रूर करूँगा। इसके बाद वो भाग जाता है।
वांगजी कहता है कि इसका कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा। तो वू शांग ये सारी स्टोरी अपने सारे फ्रेंड्स को बताता है, साथ में चैन को भी सुनाता है कि उसने कैसे वांगजी को परेशान किया। वैसे वो बंदा काफ़ी अच्छा है। इसके बाद वू शान और चैन अपनी सिस्टर यानली के पास आते हैं। उसकी तबीयत थोड़ी ख़राब होती है। वेंगशियांग की बात करें तो दरअसल वो एक डॉक्टर भी है। यहाँ पर वो यानली को कुछ मेडिसिन देती है जिससे वो जल्दी ठीक हो जाएगा। हम चैन को देखते हैं जिसके मन में वेंगशियांग को देखकर लड्डू फूट रहे होते हैं। भले वो अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस नहीं करता बट वो ऐसा ही कुछ सोच रहा होता है। उसके बाद वांगजी अपने ब्रदर लैंगशी के साथ विलेज में जाने लगता है। विलेज में ये र्यूमर्स थी कि वहाँ पर कुछ वाटर घोस्ट ने अटैक कर दिया है और वहाँ पर लोग जल्दी ही गायब हो रहे हैं और उन लोगों का कुछ अता पता भी नहीं है कि आखिर मरने के बाद वो कहाँ जाते हैं, उनकी बॉडी भी कहीं नहीं मिलती। इस मिस्ट्री को सॉल्व करने के लिए वांगजी और लैंगशी निकलते हैं। चैन और वुशियान भी ज्वाइन कर लेते हैं और पीछे पीछे वांगशान भी आ जाती है कि शायद उसे कुछ वहाँ पर सुराग मिल जाए। वेंगशांग आई है तो उसका छोटा भाई भी वेनयांग उसके पीछे पीछे आ जाता है और उसके बाद ये सभी मिलकर उस विलेज में जाते हैं। उसके बाद वो आगे उस पॉन्ड के पास जाने लगते हैं जहाँ पर मोस्टली लोग गायब हो रहे थे। इसके बाद रास्ते में यहाँ पर वो शान लैंशी से बात करता है और कहता है कि मुझे तो लगता है कि दरअसल ये स्पिरिट स्नैचिंग है, मतलब जो लोग भी गायब होते हैं उनकी स्पिरिट को स्नैच कर कर और उसके बाद उनकी बॉडी को एक पपेट की तरह रखकर पता नहीं उसे यूज़ किया जाता होगा। तभी लैंशी कहता है कि हाँ मैं भी कुछ ऐसा ही सोच रहा था, वैसे तुम काफ़ी स्मार्ट हो। इसके बाद वो वांगजी के पास आता है और कहता है कि देखो मेरे पास वाइन है, क्या तुम इसे एंजॉय करना चाहते हो? वांगजी कहता है कि ये रूल्स के खिलाफ है, गोशु लैंड में ये सब अलाउ नहीं है। तभी यहाँ पर वुशान कहता है कि हम गोशु लैंड में थोड़ी हैं यार, हम तो यहाँ पर हैं, तो यहाँ पर हम एंजॉय तो कर सकते हैं। तभी वांगजी कहता है कि अच्छा तुम्हारा दिमाग बहुत चलता है। वुशान कहता है कि तुमने फाइनली मान ही लिया ना, आ, मैं समझता हूँ, सही मुझसे इम्प्रेस ही हो जाते हैं। इसके बाद वांगजी उसकी वाइन लेता है और उसे सारी नीचे फैला देता है और कहता है कि ठीक है अब तुम ना अपनी स्मार्टनेस इसमें दिखा लेना कि तुम इसे वापस कैसे डाल सकते हो। वुशान कहता है कि तुम इतने अनोइंग क्यों हो, तुम हमेशा सब कुछ बर्बाद कर देते हो। वांगजी कहता है तुम मेरे पास आते क्यों हो। के बाद ये सभी नाव में बैठकर उस पॉन्ड में जाते हैं। यहाँ पर काफ़ी अंदर जाने के बाद उन्हें एक, एक वाटर क्रिएचर दिखता है जो कि काफ़ी अजीब था, जिसको ये सभी हरा देते हैं और वो काफ़ी छोटा सा था। लेकिन जैसे ही और अंदर जाते हैं तो यहाँ पर बहुत सारे वाटर घोस्ट मिलकर पूरा एक्वा डेमन बना लेते हैं और जिनको हराना इनके लिए काफ़ी मुश्किल था। इसके बाद ये सभी अपना मैजिक यूज़ कर कर ऊपर चले जाते हैं। तो वैन यांग और उनका एक डिसिपल नीचे ही रह गया होता है। यहाँ पर वैन यांग की आंखें कुछ अजीब हो जाती हैं। वो शान उसे बचाने के लिए नीचे जाता है और यहाँ पर वो डेमोन उन पर अटैक कर पाता है। इससे पहले ही वांगजी उन दोनों को ही बचा लेता है। तभी यहाँ पर वुशान कहता है कि थैंक यू वांगजी कि तुमने मुझे बचा लिया, वैसे तुम मुझे अच्छे से पकड़ सकते हो, मेरा हाथ होल्ड कर सकते हो, इसमें काफ़ी अच्छा लगेगा। तुम मेरी कॉलर इतने अजीब तरीके से क्यों पकड़ी है? तभी वांगजी कहता है कि चुप रहो, मुझे फिजिकल कॉन्टैक्ट से एलर्जी है, तो मेरे पास आने की भी कोशिश मत करना, तुम्हारी जान बचाइए, यही तुम्हारे लिए बहुत है। उसके बाद यहाँ पर लैंशी अपने मैजिक का यूज़ कर कर उस एक्वाडोमन को एक जगह बंद कर देता है और उसके बाद उस एक्वाडोमन की जो स्पिरिट है वो वहाँ से चली जाती है।
और आफ्टर दैट वो पॉन्ड एकदम घोस्ट फ्री हो जाता है। वूशान समझ रहा था कि वैन यांग के साथ कुछ तो अजीब है। इसके बाद वैनशंग के पास आता है, कुछ ट्रीटमेंट के लिए कुछ चीज़ देता है और कहता है कि मैं जानता हूँ कि वैन यांग एकदम नॉर्मल नहीं है, उसके साथ कुछ दिक्कत है। I know कि तुम मुझे ये भी नहीं बताओगी कि आखिर हुआ क्या था, पर तुम इसका यूज़ कर सकती हो, शायद इससे वैन यांग ठीक हो जाए। अगर तुम्हें यूज़ करना है तो करो, नहीं तो इट्स ओके। आफ्टर दैट हम नाइट में वू शांग चैन उसके फ्रेंड को देखते हैं। यहाँ पर ये सभी रूल्स के खिलाफ बैठकर यहाँ पर ड्रिंक कर रहे होते हैं और काफ़ी मज़े लूट रहे होते हैं कि फाइनली किसी को पता नहीं चलेगा और सब कुछ परफेक्ट चल रहा है यार, ड्रिंक करो ड्रिंक करो। यहाँ पर वू शांग बैठे बैठे चैन को टीज करता है और कहता है कि मुझे लग रहा है कि तुम किसी के प्यार में पड़ गए हो, आजकल कहीं खोए खोए रहते हो। उसके बाद चैन कहता है कि तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई। आफ्टर दैट ये तीनों लड़ने लगते हैं और उनकी आवाज़ें बाहर तक जाने लगती हैं और इस बात की क्यूरियोसिटी में वांगजी भी अंदर एंटर कर जाता है कि आखिर अंदर हो क्या रहा है। जब वांगजी अंदर एंटर करता है तो इन तीनों को ऐसी हालत में दिखता है। वांगजी को देखकर ये तीनों रुक जाते हैं और कहते हैं कि ओ हेलो सेकंड यंग मास्टर, आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं? तभी यहाँ पर वांगजी कहता है कि तुम तीनों क्या कर रहे हो यहाँ पर? क्या वूशान बड़े प्यार से वांगजी के पास आता है और कहता है कि हम यहाँ पर ड्रिंक कर रहे हैं, तुम ज्वाइन करना चाहोगे? तभी वांगजी कहता है कि तुम्हें पता है ना यहाँ पर अल्कोहल फॉरबिडन है। इसके बाद वूशान कहता है कि आ गया रूल की दुकान, डेमोन को हराया है तो चलो ना सेलिब्रेट करते हैं। इसके बाद उसे टच करता है। आफ्टर दैट वांगजी उसे घूर कर देखता है तो दूर हो जाता है। उसके बाद वो कहता है कि चलो ना ड्रिंक करते हैं और साथ में बातें भी करते हैं। पर वांगजी कहता है कि तुम दोनों यहाँ पर क्या कर रहे हो, चलो जल्दी यहाँ से निकलो। इसके बाद चैन उसका फ्रेंड दोनों ही वहाँ से भाग जाते हैं। इसके बाद वो शायद अपना मैजिक यूज़ करता है और यहाँ पर वो वांगजी को पजेस कर लेता है और अपना मैजिक यूज़ कर कर अब वो शान जो भी कहेगा वांगजी को सब मानना पड़ेगा। इसके बाद वो कहता है कि वांगजी तुम ठीक हो ना? आफ्टर दैट वो उसे ऑर्डर देता है और कहता है कि चलो मेरे साथ ड्रिंक करो। आफ्टर दैट हम बातें करते हैं। तभी वांगजी कहता है कि ऑफकोर्स। इसके बाद वो दोनों ड्रिंक करने के लिए बैठते हैं। वूशान तो खुश था कि आफ्टर ऑल वांगजी उसकी बात मान रहा है। वांगजी तो एक पैक लेने के बाद ही यहाँ पर एकदम टल्ली हो जाता है। तभी यहाँ पर वूशान कहता है कि तुम तो बहुत ही सॉफ्ट ड्रिंक करने निकले यार, तुम ऐसे देखकर बड़ा मजा आ रहा है। तभी यहाँ पर वांगजी कहता है कि तुम यहाँ पर नहीं सो सकते। इसके बाद उसे वो बेड पर लिटा देता है और कहता है कि शायद यहाँ पर तुम्हें ढंग से नींद आए। इसके बाद वूशान सोचता है कि अगर ये बेहोश है तो इसका थोड़ा फायदा उठाया जाए। इसके बाद वांगजी से कहता है कि मुझसे कहो ब्रदर वूशान। तभी यहाँ पर वांगजी ये बोल भी देता है। इसके बाद वूशान कहता है कि हाय तुम कितने क्यूट लगते हो ऐसे। इसके बाद कहता है कि तुम्हारा हेडबैंड थोड़ा टिल्टेड है, थोड़ी उसका एंगल बिगड़ गया। इसके बाद वांगजी उसे उठकर ठीक करने लगता है। वूशान कहता है कि मैं हेल्प करता हूँ ना। तभी वांगजी कहता है कि दूर रहो ना, मुझे फिजिकल टच पसंद नहीं है। इसके बाद वो खुद ही ठीक करने लगता है। वूशान कहता है कि ये नशे में है फिर भी एटीट्यूड सेम ही है। उसके बाद अगले सुबह गुशुलैन के लीडर को पता चलता है कि यहाँ पर कुछ स्टूडेंट ने रात में ड्रिंक किया था और ये रूल्स के खिलाफ है। आफ्टर दैट उन सभी को पनिशमेंट के लिए बुलाया जाता है। यहाँ पर सुबह जल्दी से वूशांग की आंख खुलती है तो यहाँ पर वांगजी को दिखता है जो कि अभी तक नशे में था और अभी भी वो यहाँ पर गुलाटे खा रहा होता है। इसके बाद वो यहाँ पर वांगजी को ऐसे देखकर हंसने लगता है और कहता है कि ये कितना फनी था। अब देखते हैं कि क्या होने वाला है।
इसके बाद यहाँ पर इन सभी को पनिशमेंट के लिए बुलाया जाता है और इसके बाद वांग जी जल्दी से वहाँ पर आता है और अपने डैड से सॉरी बोलता है, लेकिन उसे पनिशमेंट तो लेनी थी। आफ्टर that वांग जी को हंड्रेड बार हिट किया जाता है और बाकी सभी को फिफ्टी टाइम्स। इसके बाद सभी लोगों को डंडे पड़ते हैं और यहाँ पर वांग जी उस सारी पनिशमेंट को बड़े अच्छे से ले लेता है, बिकॉज इस बात से वो रिग्रेट कर रहा था कि आखिर उसने रात में ड्रिंक की तो की कैसे, वो ऐसा कैसे कर सकता है, कुछ भी हुआ हो लेकिन ये उसने रूल्स ब्रेक की है। यहाँ पर हम वूशान की बात करें तो उसे थोड़ा कन्फ्रंट कर रहा था कि दरअसल उसकी गलती नहीं है, इसको मैंने पसेस कर कर ड्रिंक करवाया था, पर वांग जी कोई भी सफाई नहीं देता और उस पनिशमेंट को अच्छे से एक्सेप्ट कर लेता है। उसके बाद लैंशी वूशान से बात करता है और कहता है कि मैं काफ़ी ज़्यादा सरप्राइज़ हूँ कि तुम्हारी वजह से वांग जी ने पहली बार किसी रूल को ब्रेक किया है। वैसे मैं इस बात से बिल्कुल भी नाराज़ नहीं। आफ्टर दैट हम वांग जी को देखते हैं जो कि पॉन्ड में बाथ ले रहा होता है, तभी उसके पास भागकर वूशान आता है और कहता है कि ब्रदर तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, मैं तुम्हें ही हर जगह ढूंढ रहा था, तुम ठीक तो हो ना, मुझे पता है कि तुम्हें हम सबसे ज़्यादा पनिशमेंट मिली है, बट इट्स ओके बिकॉज तुम तो बहुत स्ट्रांग हो ना। उसे देखकर जल्दी से वांग जी अपने कपड़े पहन लेता है। इसके बाद वूशान अंदर एंटर करता है और कहता है कि ये पानी कितना ठंडा है। आफ्टर दैट ये दोनों बातें कर रहे होते हैं और अचानक से वूशान अंदर डूबने लगता है और साथ में जब वांग जी पलट कर देखता है तो वो भी अंदर डूब जाता है। अजीब सी जगह पे पहुंचते हैं और इसी के साथ हमारा ये पार्ट यहीं पे खत्म हो जाता है। सो मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट के साथ। Thank you so much guys for watching.